हम इतना तबील रास्ते करके जाएंगे जबकि मैं जानता हूं जाना वेकार है आगले चन्द रोज में तो ये रोटी भी खाने को मैं ऐसा नहीं आएगी रास्ते के खतरात के बारे में भी सोचा है खुंखार वह्षी दरिंदों और राजनों से भी वास्ता पड़ सकता है आप लोग सब ग्यारा भाई हैं सब के सबने डर और बहादूर फिर डर और खौफ कैसा मैं आपके लिए सामाने सफर और कुछ जादे रहा कर दिजाम करते हूं अगर तुम लोगों का ख्याल ना होता तो मैं कभी न चाता अपनी मां का ख्याल लखना अब घर की जिम्मेदारी तुम लोगों पर है हम अब बड़े हो गए हैं बाबा क्या हम आपके साथ नहीं जा सकते नहीं बेटा हम भाईयों ने तैय किया है कि हम में से कोई भी अपने बेटों को साथ नहीं लेके जाएगा और वैसे भी अभी तुम लोग कम उमर और ना तजरबेकार हो और सफर के खतरात से नाशना तबील सफर के लिए तजरबेका होना नहाद जरूरी है अपना बहुत ख्याल रखियेगा मैंने सुनाए है कि राजन खात लगाए बैठते हैं और कारवां बालों पर हमला करते हैं ग्यारा बरुमन भाईयों पर हमला करने की किसमे जुर्ट होगी और फिर किनान के दीगर अफराद भी इस सफर में हम लोगों के साथ होंगे अहद, जर्शू, कहार, देखो घर और जानवरों की तरफसे में बेफिकर हो जाओना मैं तुम लोगों के भरोज्य पर इस सफर पर जा रहा हूँ मैं आपका सम्माने सफर अमादा कर देती हूँ सिपास गुजार हूँ ये चंड रोटियां है रास्ते के लिए और घर में कुछ नहीं है यही काफी है वो सिप्के संभाल के रख लिए है ना आपने परिशान मत हो वो बिलकुल महफूज है हाला के मैं इस सफर से ज्यादा पूर उमेद नहीं हूँ रोबीन ये जानवर हमारे सफर के लिए काफी होंगे ना हाँ, हाँ, काफी तो होने शाहिए जाते वक्त उन पर सवार हो जाएंगे और वो अपसी पर गंदुम लाद देंगे गंदुम वह सराज़त तब लादेंगे ना हम भी आपके साथ से लेंगे सफर पर जाने के लिए काफी अफ़ाद जमा हो गए है हाँ, ये तो बड़ी अच्छी बात है हम तादाद में जितने जादा होंगे ये खतर का इंकार कम होगा इस सफर के तमाम खतरों के बावजूद मुझे यकीन है कि हम खालियात नहीं लोटेंगे अवक्कल बर्कोदा, बाराल हमें तो अब इस सी कुशिश करनी चाहिए भाईयों, अपना खयाल रखेगा और बहन, तुम भी हमारे बीवी बच्चों का खयाल रखना और अपना भी आप भाईयों के अमरा नहीं जाएंगे जाना तो चाहिए लेकिन मैं चाहता हूँ कि बाबा इजासत नहीं देंगे आप बात तो करें, शायर इजासत दे दें देखता हूँ कि जासत बहुता हूँ कि आप भाईयों के जाए लिए ले लेखना आप भाईयों कि भाईयों आपूरत है आप भाईयों कि लेखता हूँ बाबा हम जाने के लिए त्यार हैं, आपकी इजाज़त है? बाबा, क्या आप इजाज़त देंगे के मेरे अपने भाईयों के हमरा चला जाओ? नए इसकी जरूरत नहीं, तुम यहीं मेरे पास रहो और अपने भाईयों की अदम मौझूद्गी में तमाम खांदान वालों को संबालो जैसा नभी खुदा मनासिर समझें, आया नभी खुदा सफर के लिए हमारी कोई रहनुमाई नहीं परमाएंगे? जैसा कि मैंने बताया कि मैं इस कहत के नतायश से काफित पूर उम्मीद हूँ लहाजा नसीद करता हूँ कि इस सफर में पीश आने वाले वाकियात को खेर सला समझना ना कि मुश्किलात और रुकावट ही, हर वाके में कोई न कोई हिकमत पूशिदा होती है हमारे हक में दूआ कीजिए गबाबा खुदा निकेदार हो खुदा निकेदार भी नियादी फिर बी ले कि बाड़ इत्मना रिकिता ही, हम हालियात नहीं रोटेंगे खुदा निकेदार जब हर्कत करेंगे अपने ख्या लखना खुदावन्दा इने काम्याब और से उस्राम प्लोटाना आमीन बानजुलेखा कहा अब कहा जा रही है सुना है कि युजार सीफ सफर से वापस लोट रहा है उसे देखने के लिए नील के साहिट तक जा रही हूँ क्या तुम्हें यकीन है कि वो आएगा भी हाँ मुझे यकीन है जल बदेर वो जरूर आएगा देखा तुमने कितनी सादा और भोली है गोया तुम्हारी तंजिया बाते उसे समझ ही में नहीं आई लगता है अपनी अकल से हाथ दो बैटी है लेकिन मैं फिर भी उनके लिए एहतराम के फाइल हूँ दिवाने भी काबिर एहतराम हुआ करते हैं हमेशे बचे और जवान युजार सीप से मतालिक जुटी जुटी खबरों से उसे बेवकुफ बनाते रहते हैं और उसे इनाम मिरते रहते हैं इसके बावजूद के अब उनके तमाम शान और शौकत खत्म हो चुकी है लेकिन फिर भी वो नाउमीद नहीं हुई है युजार सीप के खबर सुनते ही उन्हें देखने के लिए चल पड़ती है युजार सीप तो हर रोज किती ना किती शहर में होता है उससे मिनना इता है इता है झाल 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 युसफ के खुश्मु आ रही है युसफ के खुश्मु आ रही है युसफ यही कही है मैं उसकी अपू मेहसस कर लही हूँ आपको वहम हो गया है बानू युसफ यहां तहां से आए नहीं नहीं मुझे पूरा यकीन है वो जरूर यही कही नज़ी की है जरा खौश से देखो भागल दीवानी फले लुजासिप यहां कहां से आए माफ कर दीजिये पानो मैंने जानबूच के ऐसा नहीं किया है मैं बेखतियार हो गई थी मुझे तुम से कोही गिला नहीं गिला तुम मुझे यूसफ से है अगर वो आजाता तो ये लागन अवला मुझे अशनी पर दी लेके दूआगा विलागरे क्रोषी एंतिसार प्हत्मो करेका आजाए लगाओ। झाल झाल ये जमीन फिलहाल बंजर है लेकिन जल्द ही काहत खत्म हो जाएगा ये जमीन मिसर के बहुत से गरीब काश्टकारों के लिए काफी होगी अब ये तमाम मेराजी हकूमत मिसर की मिलकियत है हमें इन सारी जमीनों को नादार काश्टकारों में तक्सीम करना होगा ताके वो इस पर अपने लिए काश्ट करें और हकूमत को महसूल अदा करें ये तो बहुत अच्छा होगा इस तरह थमाम खुलाम साहिब जमीन हो जाएंगे नहीं मालूम इस वक्त अहले किनान पर क्या बीट रही होगी वो पहत में क्या कर रहे होंगे है काश मेरे बाबा और भाई यहां होते और वो इन वसीर जमीनों पर काश्ट कारी और गल्ला बानी करते जब ये इतना बड़ा दर्याए ने लिस तरह खुश्क हो गया है तो जाहर है किनान के हलत क्या होगी पर भाई जाहर है दुरूद बर सालारे कारवान बाबिल आपने ये गंदुम कहां से हासिल की है आप पर भी दुरूद हो मिसर से आये हैं आप भी जाएए खाली हाथ नहीं लोटेंगे क्या भी काफी मसाफ़त बागी है वो मिसर की इफादित चुम्दिया नजर आ रही है सादा दूर नहीं है करीब है सिफाद गुजाद में खुदा है निकेदार खुदा है निकेदार जल्दी करो जल्दी जल्दी कादम बढ़ाओ वाद अब तक तो बड़ी बेजारी से मिसर आ रहे थे अब क्या हो गया अब तक कोई उम्मीद चुदाती है कहाँ जा रही है हवा बहुत सर्द है आप बीमार हो जाएंगी सर्दी का इलाज तो गर्म लिबासी की अजा सकता है अगर आस्मान से पत्थर भी बरसें तब भी मैं जरूर जाओंगी रुक चाहिए मौसम के बहतर होते ही साथ चलेंगे क्या गोशा नशीन हो जाना रसमे आश्की है उस पत्थर के मुझसमे के सामने इतने दिन बैठी इंतिजार किया क्या हुआ क्या यूसफ आए आप इस मुझसल इंतिजार थे ठकी नहीं आखिर तुम लोग समझती क्यों नहीं हर रात यूसफ की दीदार की उमीद में आँखे बंद करती हूँ और सुभा उसके दीदार की आस में उस पत्थर के मुझसमे के सामने इंतिजार करने बैठ जाती हूँ यूसफ का इंतिजार है आप मेरा मकसद है आप है मैं कभी नहीं मायूस होकर इंतिजार करने से नहीं तक हूँ आप सिर्फ यूसफ का इंतिजार है तो मेरे पास रहे हैं और तुम लोग मुझे से मना कर रही हो अब हम आपके पीछे नहीं आएंगे बानों जहां जाना चाती है जाएं आप दिवानी हो गई है इल्कुल दिवानी अगर आपने अपनी दिदेगी बर्बाद कर डाली है तो हम क्यों बर्बाद करें चलो मैं तो इतनी सर्दी में बाहर नहीं निकल सकती इनके लिए अपना दिल जलाना पेकार है जलेखा क्या इस सर्दी में तुम्हारा कोई घरियां ठीकाना नहीं है कसर है ना महल की तरह कुशादा अबर की तरह तंग जिन्दान की तरह तारी घर है मेरा जो भी है यहां से तो बहतर होगा यहां तो बेमार पर जाओगी मैं किसी के मुनतासर हूँ किसी ने बता है कि वो आएगा अगर नहीं आया तो चले जाओगी जड़ो चले क्या हुआ तुम लोगों ने थे मुझे मेरे हाल पर छोड़ दिया था ना कोशिश तो बहुत की लेकिन हो न सका हमें आपकी आदत हो गई है बानो बचपन से आँखोलते ही सिर्फ आप ही को रेखा है आप ही के कसर में पले बड़े हैं किसी और जगह से तो हम वाकिव भी नहीं मेरा पीचा छोड़ दू मेरी तनहाईयों में मुखल मत हो लेकिन हम आपको यो तनहा तो नहीं छोड़ सकते ना तुमारे साथ जब होती हूं तो तनहा हो जाती बना हमेशा हर जगह युस मेरे पास होता है तुम दोनों क्याती वो मुझे छोड़ कर चला जाता है क्या इनका ये इश्क हवास परम अबनी है क्या अब भी वो कोई नसाने खौईश रखती है मुझे नहीं लगता अब जुलैखा के पास बचा ही क्या है जो वो कोई नफसाने खौईश रखे वो जैसे जैसे बूरी होती जा रही है उतनी ही दिलनशीन होती जा रही है मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मैं जुलैखा को भी पसंद करने लगी हूं और इशक जुलैखा को भी लाम और पता वागरालिक कर दे दो हम दस भाई है मैं लावी हूँ ये शमून यहुदा जाद दान जबूलू यसाकर अशीर निफ्ताली रुबीन हम सम फर्जंदान याकूब और किनान के रहने वाले हैं तम दस अफराद भाई हो तिपस किसलिए आये हो दूसरे लोग किसलिए आये हैं हम भी दूसरों की तान तुमें दूसरों से कोई मतलब यहोना चाहिए मेरे सवाल का जवाब दो तुम लोगों की मिसर आने की वज़ा क्या है हम गंदुम खरीदने के लिए मिसर आये है हमारी सज्जमीन किनान भी कहत की ज़दने है हमें बताएं अब हमें क्या करना होगा हमें मामूर किया गया है कि अजनबी लोगों की मुकमल मालूमात असल करें हमें मालूम होना चाहिए कि तुम लोगों ने इससे कब यहां से गंदुम हासिल किये या नहीं आया गंदुम के ताजिए हो या कहत सदा अपने नाम पते और कुल तादाद लिखो ये इतने सारे बहाने किसलिए अगर गंदुम नहीं बेचना है तो इतना तांक्यू कर रहे हो यह यहां के खवाणिन है अगर कबूर नहीं है तो जा सकते हो जा कोई गंदुम नहीं है यहां बस करो शमून मैं आपसे माज़द चाहता हूँ जनाब अगर ये कवानिन सबके लिए हैं तो हम भी इनका इतराम करेंगे आप बताईए अब हमें क्या करना होका अपने तमाम कवाईफ इस कागश पर दर्च करें वो हम जनाब युजारसीद की खिद्मन पे पेश करेंगे देखें वो क्या होकम देते हैं तुम और तुम्हारे दिगर भाई मेरे होकम लाने तक यही दर्वादे के बाहर इंतलार करें बहुत बहतर जनाब इसमें लड़ने जगरने के तो कुछ बात ही नहीं हम यहां गंदुब लेने आए हैं यह लड़ने जगरने तुम लोगे तो आदत हो गई फितना फसाद की या नभी खुदा दर्वादा सूरिया का नेगवान गुदाशाद पेश करना चाहता है क्या इजादत है? हाँ बुला लीजियो से दुरूद बरारे जनाब युजार से दुरूद खुदावन हो तुम पर भी हाँ कहो क्या बात है? कुजिश ताफ्ते दर्वादा सूरिया से शेहर तिफ्स में दाखिल होने वाले खैर मुल्कों के गुलतादा तीन सो नवे थी सबने एक एक बुरी गंदुब खरी दी और उसी दर्वादे से वापस चले गए उन सब का तालुक हमारे खुर्ब जवार के हमसाए मुमालिक शामात वगर ऐसे था बस और कोई खास बात नहीं है अलबता आज दस भाई जो अपने तालुक केनान से बताते हैं वारिद शेहर होना चाहते हैं केनान से? दस भाई? नाम नहीं पुछे उनके? क्यों नहीं आली जनाब? उनके नाम इसमें दर्च कर दी गए वही है? बने इसराइल क्या हुआ नबी खुदा? क्या कोई नाखुशकवर वाक्या पेशाया है? इसमें ऐसा क्या लिखा हुआ था? कुछ नहीं बाराओ, सिर्व उन दस भाईयों के नाम दर्च थे मालिक, उन्हें एधराम के साथ पस्रे आखनातून ले जाईए आपको खुदा का वास्ता कुछ तो बताएं आखिर आप कुछ बोलती क्यों नहीं? बिलाखित तक्दीर मेरे भाईयों को मिसर ले आई है ताके वादा खुदावंदी की तक्मीलियत का अपनी आखों से मुशाहिदा कर सके इतने तवील अर्से बात इरादा खुदावंदी यही था कि हम एक दूसरे से इतने अर्से दूर रहे बस मेरा आप से ये तकाज़ा है कि यहां मेरे भाईयों की मौझूद की खा किसी को इर्म नहुने पाए खुदाया से पास गुजार हूं से पास गुजार हूं कहा है यह है क्या आप लोग किनानी है जी हां हम सब किनान से आये हैं आप लोग तो दस अफराद से ज्यादा है मुझे तो बताया गया थे कि दस किनानी भाई हैं बस हम दस भाई हैं बाग की सब काफले वाले हैं मैं अजीजे मिसर की जानिब से आया हूँ अगर आपको किसी तिसम की तकलिफ हुई हो या इंतिजा की जहमत उठानी पड़ी हो तो हम माज़रत चाते हैं आप दस भाई तिस्ट में दाखिल हो सकते हैं मुझे हुक्म मिला है कि आप लोगों को अजिज़ मिस्र के कसर ले जाओं और बाकी को जानियों का क्या होगा बाकी सब लोग गंदुम की वसूली के लिए जा सकते हैं आप सब भाई में बेर साथ तश्रीफ लाईए आगर हम दस भाई ही क्यों ये तो मुझे नहीं मालूँ ये आपको दसीज़ मिस्र से पूछ लीज़ेगा तश्रीफ लाईए घबराईए मन आप अपनी गंदुम हासिल करने जाईए वाफसे में आकर इसी दर्वादे पर एक गुसा से मिली छेगा इनके जानवारों को उनकी वाफसे तक अस्तबर ले जाईए और उनकी जैक भाल करें आईए मेरी तो कुछ समझ में नहीं है कहां इतने सक्ती बढ़ती गई और कहां अब इतनी नर्मी से केश आया जा रहा है आखिर हमें अजीदे मिस्र के कसर क्यों ले जाया जा रहा है वो सक्ती अदम मागाही के बाइस थी जो मामून ने की थी और ये नर्मी उस महरबानी और महमान नावाजी की बदालत है जिसका अजीदे मिस्र ने हुकम दिया है क्या वो सब कर इतने ही महरबान है अहल मिस्र युजार सीफ की परस्तिश करते हैं वो सब के साथ ही नहायत महरबान है अलबता सब को कसर में मदू नहीं किया करते हैं और इसकी वज़ा बहतर होगा आप खुद उन्हीं से पूछ लीजिए मैं नहीं जानता है मैं जानता है मैं जानता है मैं जानता है कि बिन्यामी भी उनके साथ ही में हो, उनमें से अकसर के सारोदाडी के बाल कितने सुफवैद हो गए हैं, आसनाद, क्या वो भी मुझे नहीं पहचान पाएंगे? परिशान मत हुए, आप उमर में सबसे छोटे थे, लहाज़ा सबसे ज़ादा तबदीली आप ही में आई होगी, खास कर इस लिबास में, उमिद है ऐसा ही हो चली खुदावन्दा, मैं किस तरह उनके सामने जाओं? अगर मुझे पैचान लिया तो कब राइमत, वो आपके भाई हैं नभी खुदा, कुछ भी नहीं होगा वो भाई जो मेरे गतल का इरादा रखते थे और आप भी नहीं मालूम कि वो किन खसलतों के हामिल है और वैसे भी, मेरे जहन में उनके लिए एक मनसूबा है, लहाजा मैं अभी ना पैचाना जाओं तो बेहतर है फिर वो ही महारे माउद? मालूम नहीं, इस इसम में ऐसा क्या रास पोशीदा है, कि जब भी मैं इसे मतवसल होता हूँ, तो मुझे सुकून मिलता है मैं चंदरो दिने अपने पास ही रोकना चाहता हूँ आज कई वरसों के बाद मैंने इनहें देखा है मुझे समझ नहीं आ रहा कि आखिर हम लोग यहां क्या कर रहे है आपके ख्याल में अजीज इसमिसर कम से क्या काम हो सकता है हमें यह नहीं आना चाहिए था लगता है यह सी मुसीबत में फस गये हैं जिससे रहाय यह बूंकी नहीं इसके बरक्स मुझे तो नहायद सुकून महसूस हो रहा है और इनकी रादे भी नापाक मालूम नहीं होते हैं हुक्म की तामिल हो चुकी है अब क्या हुक्म है मेरे भाई हमारे महमान है कुछ रोज यहां कयाम करेंगे नीमी साहब उसे कहिए कि उनके गयाम और तौाम के लिए बहतरी नहतमाम करें जनाब मालिक मुझे ऐसा महसूस हो रहा है जैसे वो लोग खुश नहीं है वो लोग यहां लाई जाने का सबब जाना चाहते हैं उन्हें बताईए कि अगर अजिजए मिस के इरादे नेक नहीं होते तो इस वक्ट वो यहां कसर में नहीं होते आप बेफिकर हो जाएए उन्हें मुतमें करना मेरा काम है खुश हमदीद मैं उम्मीद करता हूँ कि यहां इस तबील मुसाफ़त की ठकान और खस्त की दूर हो जाएगी आखिर हमें यहां क्यों लाया गया है अजिजए मिसर को बला हमसे क्या काम है बला शुबव जिन्हें सजा देना मफसूद होता है उन्हें कसर में नहीं लाया जाता अलबता यह कि अजिजए मिसर को आपसे क्या काम है यह तो वो खुद ही बताएंगे मैं फक्त आपकी पजिराई और खिद्मत पर मामूर हूँ नीमी साबू अजिजए मिसर के मसाहिवे खास आपकी खिद्मत के लिए हमावक्त मौझूद है जिस चीज़ की भी जरूरत हो इनसे कह सकते है मैं भी आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ मेरे ख्याल में बहतर होगा के पहले नहा दो कर ताज़ा दम हो जाईे ताके सफर की ठकान दूर हो सके भुब दो कर दो को जो चाईे जहाईे आएिवे आए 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 अएगा आए आए ऑग्ग जो कर दो कर दूद एग जाएगा आए दूगा एगा है ताज़ुब है मैं नहीं पहचान पा रहा कि दान कौन है और जाद और अशीर निफ्ताली और जबुन कौन ये सब कितने बदल गए हैं अब आप क्या करेंगे उन्होंने मेरे साथ बहुत बुरा सुडुक किया बहुत बुरा जो जुल्मों से तम उन्होंने मुझ पर ढाया वो खून के प्यासे दुश्मन भी एक दूसरे पर नहीं ढाते हट तो ये है कि उन्हें सक्स सक्स हजा दी जाए लेकिन मैंने उन्हें पख्ष दिया उसी लम है जब उन्होंने बतौर गुलाम मुझे फरोख्ष किया था और आपके बाबा याकूब क्या उन्होंनों भी उन्हें बख्ष दिया है नहीं अगर उन्हें ये पता चल जाए कि इन लोगोंने मेरे साथ क्या सुलूप किया था खुदावंद उन्हें पर रहम फर्माए मुझे उनके लिए कुछ करना होगा बाबा की नफ्रीन उन्हें बरबाद करतेगी मैं भी अगर उनकी जगा होती तो उन्हें एकनी आसानी से कभी माफ न करती उनके आराम और महमान वाजी में कोई कमी नहीं रह जानी चाहिए वो हमारे बहुत खास महमान है जात आली जनाब ये कसर आखनतून खुदा और खुदा के बेटे की रियाषगा मानी जाती है ना जाने किस तरह के लोग यहां आने लगे है क्या तुम जानता हैं ये कौन है इन मेमानो को जनाब युजार सीफ में बलवाया है आली तुम जाए लगे हैं ये बलवाया है लगे हैं ये उत्सक्तर तुम आखने तुम आखने लिए ये. झाल झाल कितनी रखबत से खा रहे हैं यकिनन कहत ने किनान में एक हशर बर्पा किया होगा जो ये लोग इतना तवील सफ़ताय करके यहां आए है जब इन लोगों का भूग से यह हाल है तो इनकी बीवी बच्चों की क्या हालत होगी कितनी धूल मटी में तू मटे हुए हो यहां तो मकडियों के जाले तरने हुए बिलकुल मेरे अंदर की तरह एक वी राद तारी खंडर तुम सब के नाम मुझे याद है अलबता कौन सा नाम के इस मजस्मे का है यह भूर चुकी हूँ कोशिश करती हूँ के याद कर सकूँ के किसका क्या नाम था बोरिस तुम्हारा याद नहीं है तिया शगाल अनुपिस मफदू मुफदीस गेत हाँ यही नाम थे ना तुम्हाले मैं यहां आया करती थी और एक एक के सामें हबालत किया करती थी आमूर अर्या यामान कहां है आखिर यह आमूर कहां है आमूर तुमने देखा मेरे मैंने तुम्हें किस खथर तलाश कियाता जाकर तुम्हें पाया पहले जानती थी कि तुम्हारा मुझसमा काहुआ करता था मैं यहां आया करती थी और तुम्हारी किर्ट चक्कर लगाया करती थी वैसे तुम अभी तक क्यों खड़े हों क्या तुमने नहीं देखा कि युस्फ ने तुम्हारे खुदाए अजीम को माबद आमूर के किस तरह सनी को किया तो मैं तो युस्फ के खुदा है अजीम के रूप रूँ आज ही दिखानी चाहिए उसके सामने जमीन बोस हो जाना चाहिए युस्फ के खुदाए पुसूर को पार्दर के उसूर में तुमें जमीन बोस होना चाहिए ता तुम बेजान पत्थर के खुदाओं को जरा शर्म नहीं आती कि युस्फ के खुदाए अजीम के मत्य मकाबल अब भी अपनी खुदाई का दम भाते हो जब युस्फ ने सारे बुदों को तोड़ आला है तो पिर जुले खान तोड़ होने एरे खुदाई युस्फ तु का वह रहना मैंने अपने खुदाओं को सर निगू कर दी हो युस्फ कहता था तु हर जगा हाजिर और नाजिर है तु हर जगा मौजूद है कोई चीज़ तुसे पुशिदा नहीं पास युस्फ से कहना कि आप जुले खाबुतों की परिस्टिश नहीं करती परवर्दिगारा तुने मेरे भाईयों को मुझसे मिलाया मैं इस बात पर तेरा शुक्र अदा करता हूँ मुझे मेरे बाबा और बिन्यामीन की पहुत याद आ रही हुए अब उन्हें भी मुझसे मिला दे इलाही खेजर के ये दिन बहुत तवील हो गए है तु विसल की घड़ियों को नजदीक करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं उस वक में नहीं जानती थी कि यूसफ किस से बाते किया करता था लेकिन क्या बाती करता था कि अब भी नहीं जानती इसे तू कौन है तू यू जार सीफ यू दीवानावार तेरी बरस्तिश करता है क्या तू आमोन जैसा खुदा है मुझे तू यकिन नहीं आपा मैंने तो कभी आमोन के लिए गिरिया नहीं किया किसी भी खुदा के लिए नहीं लेकिन मैंने बारहां यूसफ को तेरे लिए गिरिया करते देखा मैंने यूसफ के लिए बहुत गिरिया किया लेकिन तेरे लिए कभी नहीं गिया यूसासीफ यूसासीफ यूसफ यूसफ काता है जूलेखा की तरह बहुत सो नहीं यूसफ के फिराख में गिरिया किया लेकिन वो तेरे फिराख में गिरिया कुना रहता है तू यूकिनन बहुत अच्छा महबूत होगा वगर न यूसफ जैसा तेरी सताइश न करता और नहीं गिरिया कुना रहता खुशा नसीब यूसफ के जो तुझ जैसा खुदा रखता है खुशा नसीब तेरे के तू यूसफ जैसा बन्ता रखता है मेसरी की एक अश्राबजादी ने अपने शोहर के साथ खयानत की है बस इतना सुना है के वो आशिक हो गई है यकीन मत कीजेगा बानू हुजूर इश्क मुकदस है और आशिक कभी खयानत नहीं करता दिल का मामला है और दिल किसी मन तक को नहीं मानता आशिक किसी आलूदी को अपने पाक और मुकदस दिल में जगा नहीं देता हवस को इश्क का नाम देना मुनासिब नहीं क्या आपने कभी इश्क किया है जी हाँ कौन है वो तो यखिनन बहुत हसीन चमिल होगा तब ही तो तेरे होते हुए यूसिफ ने तमाम खुबरो हसीनाओं से बे एतनाई परती बता नहीं जिस तरह तू यूसिफ को अपनी बंदगी और राजू नियास की इजास्त देता है क्या दूसरों को भी देता है अब हर कोई तो यूसिफ की तरह पाक सा निश्ट नहीं हुआ करता है क्या गुनागारों को भी अपने दर्वार में कुबूल करता है क्या उनका दर्दे दिल भी सुनता है यूसिफ तू सब पर मेरबाद है क्या तू भी ऐसा ही है नहीं मालूम तू कौन है और क्या है लेकिन मैं ये यकीन से कैसे दियूँ यूसिफ का माबूद यकीन यक्ताओं बेमिस्ल होगा तू यकीन बेहतरी और जीबातरी होगा वगर ना यूसिफ उसकी परस्टिश ना करता है मैंने भी गिरिया किया और यूसिफ के खुदा के लिए मैंने भी तेरे लिए गिरिया किया मैंने भी यहूँ और ना येृँ झाल झाल